CURRENCY कौन सी है?
Kuwaiti dinar दिनार है।
Kuwaiti दिनार कितना है एक?
एक दिनार जो है 950 का है।
छो
950 अ, सबसे ज़्यादा CURRENCY का रेट अभी उसी का ही है।
आप Dentist हैं, आपने पाकिस्तान से डेंटिस्ट्री की।
जी बिल्कुल, मैंने पाकिस्तान से अभी मैं Kuwait में होता हूँ।
अभी किस मुल्क में काम कर रहे हैं? अच्छा, Kuwait में फुल टाइम Dentist काम कर रहे हैं?
मैं फुल टाइम कर रहा हूँ क्योंकि वहाँ पे पार्ट टाइम अलाउड नहीं होती।
कितना वर्किंग आवर्स कितने वहाँ पे?
वर्किंग आवर्स वहाँ पे मैक्सिमम गवर्नमेंट की तरफ से एट आवर्स है। उसके ऊपर अगर आप कर रहे हो तो आपके जो भी एम्प्लॉयर है आपको फिर एक्स्ट्रा पे करते हैं ओवर टाइम।
तो आप पे कितना करते हैं पर मंथ?
सीधा सवाल पे जो है वो कर रहे हैं, मुझे जो कर रहे हैं यानी हर एक का अपना अपना होता है, मुझे करते हैं इलेवन हंड्रेड के डी, जो कि पाकिस्तानी रुपए में तकरीबन दस के करीब, दस लाख के करीब बन जाता है।
11 है। हम्म। तो आप वहाँ अपना घर है या रेंट पे हैं?
नहीं, वहाँ पे ओनरशिप नहीं है बिल्कुल भी प्रॉपर्टी की, तो आप वहाँ पे रेंट पे ही रहते हो। तो अब जिस घर में मैं रह रहा हूँ उसका किराया जो है वो काफ़ी ज़्यादा है, यानी कि मेरी तनख्वाह के हिसाब से आप देखो तो सिक्स फिफ्टी के डी है।
कितना रेंट होता है एवरेज या आपका कितना है? हम्म।
लेकिन एग्जैक्टली लेकिन हम लोग सारे फैमिली मेंबर्स एक साथ रहते हैं, हम चार लोग एक साथ रहते हैं, मेरे वालिद साहब, मेरे भाई वगैरह, हम सब एक साथ रहते हैं, तो हम लोग स्प्लिट करते हैं, एक बड़ा घर लिया हुआ।
अच्छा, ठीक। तो ठीक है। अच्छा। अच्छा, ठीक है, ठीक है। तो चलिए, जहाँ हम पैसों की बात करें वही मैं बात करना चाहता हूँ हमारे स्पॉन्सर Taptap Send की। It's a money transfer app. आप बाहर के मुल्क से यूके, यूएस, कनाडा, यूरोप से पाकिस्तान पैसा भेज सकते हैं सेकंड्स में। और अगर आप मेरा प्रोमो कोड यूज करेंगे Doc Ali तो you will get additional ten dollars, ten pound या ten euros on your first transfer. कोई रेमिटेंस चार्जेस नहीं होते। अपने बाहर के मुल्क में जो भी बंदा है उसे कहें डाउनलोड करे ऐप और फौरन आपको पाकिस्तान पैसा भेजे। आपने भेजा कभी पाकिस्तान पैसा बाहर के मुल्क से?
अ, बहुत कम, जरूरत ही नहीं पड़ी, उधर ही उड़ा देता हूँ।
<laughs> तो फिर से आ, आप बताएं सेविंग कितनी पाकिस्तान से बाहर के मुल्क में डॉक्टर Dentist माइंड तो नहीं किया मैंने डॉक्टर Dentist
नहीं नहीं प्लीज नहीं, मैं डॉक्टर हूँ, यकीन माने।
तो नहीं, मैं, मैं, तो कितनी Savings कितनी होती है फिर?
Savings अब वैसे तो आपके ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन जैसे आप कपड़ा और खाना वाना सब कुछ आप कर लेते हो तो आपका, मेरी जो तनख्वाह है उसके अंदर आपका तीन चार सौ दिनार तो सेव अप हो जाना चाहिए।
हम्म। तो बाहर जाने का रूट किया, Kuwait में किसी में जाना है, पाकिस्तान से बीडीएस किया आपने भी पाकिस्तान से किया, आप कंफर्टेबल है बताने के लिए कहाँ से किया?
हम्म। बिल्कुल, मैंने फातिमा मेमोरियल से किया हुआ है, लाहौर में ही।
ठीक है।
और बाहर जाने का रूट जो है इनका जो है अभी जो आजकल चल रहा है वो बहुत ही शॉर्ट सा रूट है, क्योंकि बैंड है पाकिस्तानी, वहाँ पे जा नहीं सकते।
हम्म। क्या, क्या मतलब बैन है?
पाकिस्तानी बैंड है पिछले कोई ग्यारह साल से वो वहाँ पे आ, कुछ ऐसी कोई पाकिस्तानी बहुत कंट्रोवर्शियल लोग हैं कुछ फिलहाल सिर्फ पाकिस्तान, पाकिस्तानी कतर जा सकते हैं, खुल के जा सकते हैं, शायद मैं भी उधर ट्राई मार जाऊँ एक, लेकिन आ, Kuwait में बिल्कुल बैन है।
क्यों? सिर्फ Kuwait में बैन है? कतर तो वगैरह जा रहे हैं वैसे। क्यों बैन? करूँगा।
खैर वो एक ना एबटाबाद में एक एक्टिविटी हुई थी आज से कोई ग्यारह साल पहले, तो उसके बाद से ना पाकिस्तानी बैन हो गया बिल्कुल।
हम्म।
मैंने कहा हमें पाकिस्तानी नहीं चाहिए यहाँ पे।
सॉरी यार, मुझे फजूल में हंसी आ रही है। अच्छा नहीं तो आप कैसे गए भाई? <laughs> आप गए कोई
मैं बचपन से ही उधर हूँ, बाय बर्थ वहाँ पे ही हूँ, मेरी पूरी फैमिली उधर होती है, तो मेरा तो सीधा सीधा रूट था, मुझे वहाँ जाना था और जॉब हंट करनी थी।
मैं, मैं ये जानना चाह रहा हूँ, आप वहाँ वर्क वीजा पे या किस पे हैं? मैं ये पूछ रहा हूँ।
वर्क वीज़ा पे हूँ।
वो वर्क वीजा आपको कैसे मिला? कि आपकी फैमिली बाहर रहती थी पहले से या क्या चक्कर था?
नहीं, पहले शुरू में मैं वहाँ पे फैमिली वीज़ा पे था, अपने वालिद साहब जो है मेरे फादर उनकी कफ़ालत में था मैं।
हम्म। हम्म।
तो जैसे ही मैं वो एज का एक उन्होंने थ्रेशोल्ड रखा हुआ है कि वहाँ तक पहुँचते हो तो उसके बाद आपको नहीं मिलता वीज़ा। तो फैमिली से फिर मुझे ट्रांसफ़र लेना पड़ा जब मेरी जॉब हो गई। अब मैं अपने एम्प्लॉयर के वीज़े पे हूँ, वर्क वीज़ा पे हूँ।
पाकिस्तान से कोई रूट नहीं है बाहर जाने का कुवैत?
है, ओईसी के थ्रू आप जा सकते हैं।
हम्म।
ओवरसीज़ एम्प्लॉयमेंट कॉर्पोरेशन है, उसकी वेबसाइट है, उधर आप अप्लाई करते हैं। अ, कुछ कुछ अरसे बाद वो सीट्स निकालते रहते हैं डिफरेंट डॉक्टर्स के लिए। जो डायरेक्ट रूट है गवर्नमेंट जॉब का वो यही है। अगर आपने प्राइवेट जॉब करनी है, जैसे अगर आप जाना चाहते हैं तो आप वहाँ पे देखेंगे बड़े हॉस्पिटल्स कौन से हैं, आप उन पर डायरेक्ट सीवी देंगे तो हो सकता है वो आपको बुला लें, आपका कोई अंदर आपकी हाई रिकमेंडेशन पे दे के आपको वो बुला लें एज अ डॉक्टर, अगर उनको लगे कि आपको बुलाना जो है वो उनके लिए फ़ायदेमंद है।
हम्म।
हम्म।
Eleven hundred per month Kuwaiti dinar माशाल्लाह से आप कमा रहे हैं तो अगर आपके यहाँ डबल जॉब करके मैं बाईस सौ कर लूँ तो हो सकता है इस तरह पाकिस्तान में इस तरह डबल जॉब्स करते हैं।
<laughs> पाकिस्तान वाला हिसाब नहीं है वहाँ पे, बल्कि यूके वगैरह में भी आप लोग कर लेते हो, लेकिन यहाँ पे डबल जॉब बिल्कुल भी अलाउड नहीं है।
हम्म।
गवर्नमेंट का रूल है कि जो आठ घंटे की ड्यूटी वही आपकी अपनी है, उसके बाद जो भी है आपको वो एक्स्ट्रा पे करते हैं एज ओवर टाइम। उसके अलावा ये है कि Dentist जो होते हैं वो आपकी निगोशिएशन पे होता है अपने एम्प्लॉयर के साथ, आप कमीशन भी लेते हो।
किस तरह कमीशन?
लाइक वो कमीशन इस तरह होता है कि आपको उन्होंने एक थ्रेशोल्ड दिया हुआ है कि आपने इतना हमें कमा के देना है, अगर आप उससे ऊपर कमाते हो तो उसका कुछ परसेंटेज, लाइक it varies कि टेन परसेंट आपका, फिफ्टीन परसेंट, ट्वेंटी परसेंट आपका प्रॉफिट में से, लाइक वो लैब चार्जेस वगैरह सब कुछ निकाल लेते हैं, Dentist इसको रिलेट करेंगे, हम लोग का चलता है ये नॉर्मली, तो उसको हम लोग सब निकाल के जो प्रॉफिट होता है उसके अंदर से हम लोग को फिर कमीशन मिलता है।
हम्म हम्म। आपके और इर्द गिर्द हैं पाकिस्तानी डॉक्टर्स या Dentist जो आप देख रहे हो आपके साथ काम कर रहे हो?
Dentist वहाँ पे थोड़े कम है, लेकिन नॉर्मल डॉक्टर्स वहाँ पे बहुत ज़्यादा हैं, एमबीबीएस डॉक्टर्स बहुत हैं, स्पेशलिस्ट बहुत हैं सर्जरी वगैरह में।
तो आप ये समझते हैं इलेवन हंड्रेड में एक गुड लाइफ स्टाइल हो जाता है सस्टेनेबल गुड?
uh, मैं एक्चुअली साथ साथ फ्रीलांसिंग भी करता हूँ वीडियो की, क्योंकि मेरा अपना पेज है यूट्यूब, फेसबुक और इस तरह सोशल मीडिया पे, Zarak Khan के नाम से है मेरा और रोटी कपड़ा और खान के नाम से है।
किस नाम से?
तो कुछ मैं उधर वीडियोस लगाता हूँ, कंटेंट क्रिएशन है, और उसके अलावा फ्रीलांसिंग जो है वो मैं कर रहा होता हूँ, कुछ वीडियोस बना देता हूँ मैं लोगों के लिए टिकटॉक की और इस तरह स्पॉन्सर्स।
हम्म।
तो मेरा गुजारा वो भी ऊपर आ जाता है, तो मेरा तो बहुत अच्छा गुजारा हो जाता है
तो उसमें आपने अपनी गाड़ी वगैरह अफोर्ड कर लेते हैं इतने पैसों में?
आराम से। गाड़ी वहाँ पे बहुत सस्ती है, यहाँ पे तो टैक्स बहुत ज़्यादा होता है, वो एक टैक्स फ्री कंट्री है, वहाँ पे आपको किसी भी चीज़ पे टैक्स नहीं देना होता।
हम्म।
तो आप गाड़ी खरीद रहे हो, बेच रहे हो, कोई टैक्स नहीं है, बस वो एक छोटी सी मिनिमल फीस होती है वो आपने देनी है, ट्रांसफ़र हो जाती है।
अच्छा।
लाइक कोई भी चीज़ है, it's very easy. कुछ छोटी मोटी मुश्किलात हैं जो हर मुल्क में होती हैं, लेकिन टैक्स फ्री कंट्री होने का एक बहुत बड़ा हम लोग को फ़ायदा है कि जो भी कमा रहे हैं वो पूरा जेब में जा रहा है।
अच्छा सही है। हम्म। डेंटिस्ट्री आपने बीडीएस किया हुआ है ना?
हम्म।
तो उधर जाने के लिए कोई टेस्ट नहीं चाहिए कुवैत में जाने के लिए?
बिल्कुल चाहिए, वहाँ पे उनका अपना टेस्ट है जो कि नॉर्मली अगर आप देखिए यूरोप, यूके, अमेरिका से ईजी है।
हम्म।
आप पहले यानी प्राइवेट के लिए जो मैंने किया था वो ये रूट था कि मैंने अप्लाई किया, उन्होंने मुझे एक्सेप्ट किया और मेरा टेस्ट के लिए उन्होंने ही आगे अप्रूवल भेजना है कि हमें इस बंदे का टेस्ट करवाना है।
अच्छा अच्छा अच्छा।
तो जब वो डेट आती है, आप जाओगे, आप टेस्ट दोगे, वो वाइवा और एमसीक्यूज बेस्ड होता है, मिक्स होता है, उधर ही कुवैत में ही होता है।
इधर होता है या कुवैत में होता है? क्या नाम है टेस्ट का?
uh, कोई ऐसे ऐसा नहीं, बस मिनिस्ट्री का टेस्ट होता है, वो मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ का टेस्ट है।
अच्छा ठीक है ठीक।
तो आपको लाइसेंस मिल गया, परमानेंट मिल गया है या आपको पहले टेम्परेरी देते हैं?
तो वो आप कैसे नहीं, परमानेंट लाइसेंस ही होता है वहाँ पे, टेम्परेरी कुछ भी ऐसे जॉब नहीं आप कर सकते। वो इलीगल होगा, अगर कोई कर रहा है तो वो इलीगल कर रहा है।
नहीं आपको अच्छा यानी परमानेंट आपको लाइसेंस आ गया उस एक टेस्ट के बाद।
परमानेंट लाइसेंस हाँ, मेडिकल लाइसेंस मेरे पास वो उनके पास ही है, वो उनका खर्चा है, वो सब कुछ वही करते हैं।
और वो उसका खर्चा वो उठाते हैं आप लोग उठाते हो? अच्छा तो इस वक्त अगर कोई ये वीडियो देख रहा है Dentist तो उसने अगर बाहर Kuwait के लिए let's apply करना है तो उसको सबसे पहले सिर्फ हॉस्पिटल्स ढूंढने हैं वहाँ के और वहाँ सीवीज भेजनी है that is it?
हम्म। आ, करना ऐसे ही है, लेकिन कुछ अंदर के उनके कुछ वीज़ा रिलेटेड और ये टेस्ट रिलेटेड थोड़ी सी कुछ मोनोपोलीज वगैरह चलती हैं, उनको ज़रूर ध्यान में रखना है, क्योंकि मैं ओपनली बोलूँगा कि वहाँ पे मोनोपोलीज हैं, काफ़ी ज़्यादा है।
Hmm.
अगर कोई एक पाकिस्तानी वहाँ पे न्यू जा रहा है, उसको वहाँ पे एडजस्ट करना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। मैं बाय बर्थ वहाँ पे हूँ तो मुझे मुश्किल नहीं है। अब कोई मेरा एम्प्लॉयर है, वो मेरा होल्ड भी कर सकता है मेडिकल लाइसेंस, अगर मैंने छोड़ के जानी जॉब, कहीं और मैंने जॉब करनी है, वो होल्ड कर लेगा तो मैं मेडिकल लाइसेंस मेरा फारिग है, वो आपसे क्लेम कर सकते हैं कि जी हमने इतना पैसा आपके लाइसेंस पे लगाया था, आप वो हमें पे करें और यहाँ से जाए।
ओके. Hmm. Hmm. अच्छा।
तो ये शुरू के आपके कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं, आप डेस्परेट सिचुएशन में होते हो, आप कॉन्ट्रैक्ट पे साइन कर देते हो, उसका आप ध्यान नहीं देते, लेकिन आपको थोड़ा हाजिर दिमागी से अपने कॉन्ट्रैक्ट पे साइन करना है।